हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Pacemaker's Academy में। आज का वीडियो हमारा Glycolysis का सेकंड वीडियो है। इस लास्ट लेक्चर में हम क्या देख चुके हैं, Glycolysis की जितनी भी रिएक्शंस होती है उन सभी के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। आज के इस लेक्चर में हम लोग क्या Glycolysis की जो रिएक्शंस थी, दस रिएक्शन जो कि हमने कल की कल देखी है, तो बेटा उसमें जितने भी एंजाइम्स होते हैं, जितने स्टेप्स में एंजाइम आते हैं और Glycolysis की energetics क्या है, मतलब कितने एटीपी यूज़ होते हैं, कितने एटीपी बनते हैं, कितने एनएडीएच वगैरह बनते हैं, ये सभी चीज़ें हम क्या करेंगे इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो I hope कि आप सभी को Glycolysis की जो रिएक्शंस होती है वो सभी याद हो चुकी होगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेटा जो हमने फर्स्ट रिएक्शन देखी थी, क्या फर्स्ट रिएक्शन हमने देखी थी जिसमें क्या हो रहा था, ग्लूकोज से फर्स्ट रिएक्शन बेटा Glycolysis की, जिसमें कि ग्लूकोज जो है वो कन्वर्ट हो रहा था किसमें, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में कन्वर्ट हो रहा था ग्लूकोज, ठीक है। ये Glycolysis की अपनी पहली रिएक्शन, ठीक है, ठीक है। बेटा इसमें आप सभी को पता है कि क्या हुआ था, एक एटीपी यूटिलाइज हुई थी। इसमें क्या होता है बेटा, एक एटीपी अपन को लगाना पड़ी थी, ठीक है। तो बेटा याद रखना, जहाँ भी एटीपी लग रही है या फिर बन रही है वहाँ पर हमेशा कौन सा एंजाइम आएगा, काइनेज एंजाइम आएगा। कौन सा एंजाइम आएगा वहाँ पर, काइनेज एंजाइम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा काइनेज एंजाइम दो टाइप से हो सकता है, एक होता है क्या हेक्सोकाइनेस और एक होता है क्या ग्लूकोकाइनेस, ठीक है। तो याद रखिएगा हेक्सोकाइनेस और ग्लूकोकाइनेस में डिफरेंस बस इतना है कि ये जो है फास्ट काम करता है और ये थोड़ा कंपेरेटिवली स्लो काम करता है, क्लियर है। तो ये हो गई पहली स्टेप। फिर बेटा नेक्स्ट स्टेप आप सभी को पता है, नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या देखा था कि ग्लूकोज सिक्स फास्फेट जो है वो कन्वर्ट हो रहा था किसमें, फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट में, ठीक है। ग्लूकोज सिक्स फास्फेट जो है किसमें कन्वर्ट हो रहा था, फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट में, ठीक है। आप सभी को पता है ये रिएक्शन कैसी है, आइसोमराइजेशन वाली रिएक्शन है। आप सभी को पता है बेटा कि ये रिएक्शन कैसी है, आइसोमराइजेशन वाली रिएक्शन है, ठीक है। तो जितने भी आइसोमराइजेशन वाली रिएक्शंस होती है उसमें एंजाइम लगता है क्या, आइसोमरेज, ठीक है। उसमें एंजाइम कौन सा लगता है, आइसोमरेज। तो यहाँ पर भी आपका एंजाइम क्या आ जाएगा, आइसोमरेज एंजाइम आ जाएगा, ठीक है। अगली रिएक्शन बेटा, अब अगली रिएक्शन में आप सभी को पता है क्या हुआ था, फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट जो था उसी से क्या हुआ था, फ्रक्टोज वन सिक्स फास्फेट का फॉर्मेशन हो गया था। किसका फॉर्मेशन हो गया था, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फास्फेट का फॉर्मेशन हो गया था, ठीक है। और बेटा यहाँ पर भी फॉस्फेट लग रहा है, एक नया फॉस्फेट जुड़ा है, इसलिए यहाँ पर भी क्या होगा, एटीपी यूटिलाइज होती है सेकेंड थर्ड रिएक्शन में अपनी। और चूँकि फास्फेट आ रहा है इसलिए बेटा एंजाइम कौन सी कैटेगरी का आएगा, काइनेस, ठीक है। और बेटा किस पर एक्ट कर रहा है, फॉस्फेट और फ्रक्टोज पर एक्ट कर रहा है, इसलिए बेटा इसका नाम क्या हो जाएगा, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेस। क्या बोलते हैं इसको, इसको अपन, फॉस्फो फ्रक्टोकाइनेज बोला जाता है, ठीक है, ठीक है इसको। अब बेटा अगली फेज कौन सी आई थी, स्प्लिटिंग फेज। तो स्प्लिटिंग फेज में आप सभी को पता है क्या हुआ था कि फ्रक्टोज, बेटा स्प्लिटिंग फेज में आप सभी को पता है क्या हुआ था, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फास्फेट जो है ये टूट गया था किसमें, डी एच ए पी में, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट में, और किसमें, जी थ्री पी में, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट में क्या हो गया था, ये स्प्लिट हो गया था, ठीक है। तो बेटा स्प्लिटिंग फेज इससे दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं, इसलिए बेटा यहाँ पर एंजाइम आता है आल एल्डोलेस, ठीक है। ये दो से आपको याद हो जाएगा, यहाँ पे दो चीज़ें बन रही है इसलिए एंजाइम कौन सा आएगा, एल्डोलेस, ठीक है। और बेटा एक और चीज़ याद रखिएगा कि D H A P, D H A P और अपना जो जी थ्री पी होते हैं वो क्या होते हैं, आपस में आइसोमर्स होते हैं। डी एच ए पी और जी थ्री पी भी क्या होते हैं बेटा, आइसोमर्स होते हैं। तो यहाँ पर भी बेटा आइसोमरेज एंजाइम आ जाएगा और ये आइसोमरेज एंजाइम क्या करता है, डी एच ए पी को जी थ्री पी में कन्वर्ट हो जा कर देता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली अपने पास कितने जी थ्री पी हो गए बेटा, अपने पास जो है दो जी थ्री पी मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं, ठीक है। तो बेटा आगे के रिएक्शंस, जो रिएक्शंस बेटा इसके लिए होगी, जितनी चीज़ें इसमें बनेगी उतनी ही रिएक्शन इसमें भी होगी, उतनी चीज़ें क्या होगी इसमें बनेगी। मतलब यहाँ से अपन को जो चीज़ें मिल रही है उसको दो से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है, क्योंकि ये भी है रिएक्शन में। तो ध्यान दीजिए, आगे चलते हैं हम रिएक्शन के ऊपर। बेटा जी थ्री पी जो है ये कन्वर्ट हो गया था किसमें, आप सभी को पता है किसमें कन्वर्ट हो गया था, वन थ्री, बेटा ये कन्वर्ट हो गया one three bis phosphoglycerate, one three B P G में कन्वर्ट हो गया था ये, ठीक है। तो बेटा वन थ्री बी पी जी में कन्वर्ट हो गया था। तो यहाँ पर भी आपको मैंने कल ही बताया था कि बेटा यहाँ पर फॉस्फेट जरूर जुड़ रहा है लेकिन एटीपी यूज़ नहीं होती, याद रखिएगा ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बेटा कार्बन नंबर वन पर क्या होगा, फॉस्फेट जुड़ रहा है लेकिन एटीपी यूटिलाइज नहीं होगी, ठीक है। जबकि इस रिएक्शन में क्या होता है बेटा, हमको एक एन ए डी एच मिल जाता है इस रिएक्शन में, जबकि क्या होता है हमको एक एन ए डी एच मिल जाता है, ठीक है। एन ए डी I N से क्या मिलता है हमको, एक एन ए डी एच मिल जाता है, ठीक है। और याद रखिएगा एन ए डी एच बनने की जो रिएक्शंस होती है, जैसे ए टी पी बनने या टूटने की जो रिएक्शन होती है उसको कौन कैटलाइज करता है, काइनेज एंजाइम। वैसे ही बेटा यहाँ पर एन ए डी एच बनने वाली जो रिएक्शंस होती है उनको कैटलाइज करने के लिए कौन आता है बेटा, डीहाइड्रोजिनेस एंजाइम। कौन सा एंजाइम आता है, डीहाइड्रोजिनेस एंजाइम आता है। कौन सा डीहाइड्रोजिनेस बेटा, glyceraldehyde three phosphate dehydrogenase enzyme आएगा, ठीक है, क्योंकि इसी का डिहाइड्रोजनेशन कर रहा है ये, इसलिए इसके नाम से होगा glyceraldehyde three phosphate dehydrogenase enzyme आता है। क्लियर है। फिर बेटा आगे चलिए अगली रिएक्शन। अगली रिएक्शन में बेटा क्या होगा, सिंपल वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट से क्या होता है बेटा, एक फास्फेट निकल गया था तो क्या बचा था यहाँ पर, three phosphoglycerate three P G.
ठीक है। और बेटा एक फास्फेट निकला था तो उसको लेने के लिए, एक्सेप्ट करने के लिए कौन आएगा, एडीपी, और एडीपी से क्या बन जाएगी, एटीपी बन जाती है। बेटा यहाँ पर क्या आ गया, बेटा यहाँ पर क्या आ गया, दोबारा से क्या बन गई अपनी एटीपी बन गई। एटीपी बन गई बेटा, मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, कौन सा एंजाइम आना चाहिए आप ही बताइए, सोच के बताओ बेटा कौन सा एंजाइम आएगा। यहाँ पर भी बेटा काइनेज एंजाइम आएगा, ठीक है। यहाँ पर भी बेटा कौन सी कैटेगरी का एंजाइम आएगा, काइनेज एंजाइम आएगा यहाँ पर भी। क्लियर है सभी को कि नहीं है, ठीक है। लेकिन बेटा कौन सा काइनेज आएगा, बेटा यहाँ पर भी फॉस्फो, यहाँ पर बेटा फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज एंजाइम आता है, ठीक है। अगली रिएक्शन बेटा, अगली रिएक्शन में क्या हुआ था, कार्बन नंबर थ्री से फास्फेट उचक कर किस पे आ गया था, कार्बन नंबर टू पर आ गया था। तो बेटा थ्री से टू पर आ गया तो थ्री फॉस्फोग्लिसरेट से क्या बन गया, अरे थ्री फॉस्फोग्लिसरेट से क्या बन गया, टू फॉस्फोग्लिसरेट, ठीक है। और बेटा यहाँ पर एंजाइम आएगा क्या, म्यूटेज। यहाँ पर बेटा म्यूटेज एंजाइम आता है, ठीक है। लोकेशन चेंज कर हो रही है, मतलब कौन सा एंजाइम आएगा, म्यूटेज। कौन सा म्यूटेज बेटा, यही वाला फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज एंजाइम आता है, ठीक है। पीजी मतलब फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज। अगली रिएक्शन बेटा क्या हुआ था कि यहाँ इसका पानी निकल गया था यहाँ से बेटा, वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट हो गए थे, तो बेटा क्या हो गया था, फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट में कन्वर्ट हो गया था ये। किसमें कन्वर्ट हो गया था ये, फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट में कन्वर्ट हो गए थे, ठीक है। और बेटा आपको पता है पानी वाटर निकल रहा है तो पानी के साथ इनो पीते हैं, इसलिए एंजाइम कौन सा आएगा, इनोलेज, ठीक है, इनोलेज एंजाइम आएगा यहाँ पर। फिर बेटा अगली रिएक्शन पे आ जाओ, फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट से क्या होगा बेटा, एक फॉस्फेट निकल जाएगा और बन जाएगा क्या, पाइरुवेट। फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट से क्या होता है बेटा, एक पाइरुवेट, एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल निकल जाएगा। इस फॉस्फेट को लेने के लिए कौन आता है बेटा, ये देखो एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट निकल गया और इसको लेने के लिए एडीपी आई, तो एडीपी ने इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के साथ मिलकर क्या बना दिया, एटीपी बना दी, तो अपनी एक एटीपी यहाँ पर बन गई, ठीक है। अब बेटा जैसे कि मैंने आपको रिएक्शंस Glycolysis पढ़ाने के पहले ही बताया था क्या कि Glycolysis जो होती है उसमें अपना मेनली तीन फेजेस में रिएक्शन होती है। कितनी फेज में रिएक्शंस होती है, तीन फेजेस में रिएक्शन होती है, ठीक है। एक फेज होती है क्या, एनर्जी इन्वेस्टमेंट फेज, दूसरी होती है स्प्लिटिंग फेज, तीसरे नंबर पे क्या होती है, एनर्जी जनरेशन फेज। क्लियर है सभी को? तो ध्यान दीजिए, ये देखो बेटा, आप बताओ शुरू की फर्स्ट रिएक्शन में एटीपी, फर्स्ट रिएक्शन में क्या हो रहा है बेटा, एटीपी यूटिलाइज हो रही है। दूसरी रिएक्शन में भी, तीसरी रिएक्शन में भी क्या हो रहा है बेटा, एटीपी यूटिलाइज हो रही है। मतलब बेटा Glycolysis में अपन ने क्या किया, टोटल कितनी एटीपी इन्वेस्ट कर दी, दो एटीपी जो है अपन ने क्या किया है, Glycolysis में इन्वेस्ट करी है। क्लियर है, मतलब अपनी तरफ से अपन ने क्या किया, दो एटीपी लगाई है।
ठीक है, आगे चलिए, तो ये दो, दो एटीपी का इन्वेस्टमेंट हो गया अपना। फिर बेटा आगे आ जाओ, ये दिख रहा है बेटा आपको fructose six one six bis phosphate जो कि छः कार्बन का कंपाउंड था, वो क्या हुआ बेटा डी एच ए पी और जी थ्री पी के दो का दो तीन कार्बन वाले कंपाउंड में टूट गया। तो बेटा यही हो गई अपनी कौन सी फेज, स्प्लिटिंग फेज, टूटने वाली फेज, ठीक है। ये जो है ये क्या हो गई बेटा अपनी स्प्लिटिंग फेज हो गई। फिर बेटा आगे चलिए, अब इधर आ जाओ, इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, सबसे पहले तो अपना क्या बना बेटा, इस रिएक्शन पहली रिएक्शन में एन ए डी एच बना, ठीक है। तो एक जी थ्री पी से एक एन ए डी एच, ठीक है। फिर बेटा अगली रिएक्शन में आ जाओ, वन, ये वाली जो रिएक्शन है वन थ्री बी पी जी वाली, इससे क्या बन गया बेटा, ए टी पी बन गई, ठीक है। तो ये दो-, ये ए टी पी बन रही है, मिल रही है अपन को। फिर बेटा इस लास्ट रिएक्शन में भी क्या हो गया बेटा, ए टी पी मिल रही है अपन को, ठीक है। और बेटा यहाँ पर एंजाइम, यहाँ पर भी काइनेज एंजाइम भी आएगा ऑब्वियसली। एंजाइम कौन सा आएगा बेटा, काइनेज एंजाइम आएगा। कौन सा काइनेज, यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पर पाइरुवेट काइनेज एंजाइम आता है। यहाँ पर कौन सा एंजाइम आता है बेटा, पाइरुवेट काइनेज एंजाइम आता है। तो बेटा ये हो गई अपनी पूरी रिएक्शन। आप बताइए, इधर मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, इधर मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ जी थ्री पी से डायरेक्ट मैंने क्या बना दिया, ये बीच की रिएक्शन छोड़ दी। जी थ्री पी से बेटा मैंने डायरेक्ट क्या बना दिया, पाइरुवेट बना दिया, ठीक है। तो आप बताओ इस दौरान बेटा क्या क्या मिल रहा है अपन को, बेटा इस दौरान आप ही बताइए, ये यहाँ से अपन को एन ए डी एच मिल रहा था, अरे इधर मिल रहा है तो इधर भी वही मिलेगा एन ए डी एच। फिर बेटा यहाँ से अपन को क्या एक ए टी पी मिल रही है, बेटा इस रिएक्शन से भी अपन को क्या मिल रहा है, एक ए टी पी मिल रही है। और बेटा ये बीच वाले रिएक्शन से अपन को क्या मिल रहा है, पानी मिल रहा है, वाटर मॉलिक्यूल। अरे हाँ कि ना, देख लो एक बार अच्छे से, सभी लोग देख लो एक बार अच्छे से बेटा ये वाली रिएक्शंस। कुछ भी संकट, समस्या, परेशानी, दुख दर्द, तकलीफ है तो बताओ, नहीं है। देखो दो, दोनों फेज में देखो रिएक्शन, एक बार ये वाली रिएक्शन देख लो सभी लोग, एक दो सेकंड के लिए पॉज कर रहा हूँ मैं, देख ली बेटा, वीडियो पॉज करके ये वाली रिएक्शंस देख लो एक बार सभी, देख ली। तो चलिए अब हम देखते हैं कि अपन को नेट गेन कितना हो रहा है। आप बताइए यहाँ तक क्या हो रहा है, ओनली दो एटीपी लग रही है बेटा, यहाँ तक क्या हो रहा है, ओनली दो एटीपी अपन लगा रहे हैं, ठीक है। मतलब इनपुट में अपन ने क्या किया, दो एटीपी लगा दी। अब बेटा यहाँ पे आ जाओ, आउटपुट के ऊपर आ जाओ, बताओ कितने एटीपी कितने एनएडीएच वगैरह बन रहे हैं, ठीक है। बताइए कितने एटीपी कितने एनएडीएच। एनएडीएच की हम बात करते हैं, एक एनएडीएच ये हो गया, एक एनएडीएच ये हो गया, बेटा दो एनएडीएच हो गए, ठीक है। एटीपी के ऊपर आते हैं बेटा, एक एटीपी ये है, एक ये है, दो ये, तीन और चार, तीन और ये बेटा चार। तो बेटा टोटल एटीपी कितनी मिल रही है अपन को, चार एटीपी। आप बताइए वाटर मॉलिक्यूल कितने मिल रहे हैं बेटा, ये एक हो गया और ये दो, तो बेटा दो वाटर मॉलिक्यूल अपन को मिल रहे हैं, ठीक है। तो अब आ जाओ Glycolysis के हिसाब किताब के ऊपर, ठीक है। Glycolysis का हम लोग क्या देख रहे हैं, हिसाब किताब देख रहे हैं। हिसाब किताब मतलब वही कितना अपन ने लगाया है, कितना अपन ने इनपुट दिया है और बेटा उससे अपन को कितना आउटपुट मिला।
ठीक है। तो आप बताओ अपन ने क्या क्या लगाया। सबसे पहले तो अपन ने क्या लगाया, ग्लूकोज लगाया। सबसे पहले बेटा अपन ने क्या किया, ग्लूकोज लगाया, ठीक है। तो ये अपना हो गया ग्लूकोज, जो कि छः कार्बन वाला कंपाउंड है। बेटा ग्लूकोज लगाया तो अपन को क्या मिल गया आउटपुट में, दो पाइरुवेट मिल गए। अरे ग्लूकोज लगाया तो अपन को क्या मिल गया बेटा आउटपुट में, दो पाइरुवेट मिल गए। याद रखना जब भी एक ग्लूकोज का Glycolysis होगा तो दो पाइरुवेट बनेंगे, ठीक है। तो ये दो पाइरुवेट मिल गए अपन को। फिर बेटा आप बताओ अपन ने दो एडीपी लगाए, अरे दो एडीपी लगाए, सॉरी सॉरी अपन ने दो एटीपी खर्च किए। पहली रिएक्शन में एनर्जी इन्वेस्टमेंट फेज में दो एटीपी लगे थे ना, तो बेटा अपन को दो एटीपी लगाए तो अपन को कितने एटीपी मिले, चार एटीपी मिले, जो कि बाद वाली फेज में प्रोड्यूस हुए थे चार एटीपी, ठीक है। फिर बेटा आप बताइए एन, अपन ने दो एनएडी आयन लगाए तो एनएडी आयन से ही अपन को क्या मिल गए, चार सॉरी दो एनएडीएच बन गए अपने पास, ठीक है, दो एनएडीएच। और बेटा अपन को क्या मिला, वाटर मॉलिक्यूल भी मिल गए अपन को, ठीक है। तो आप बताइए नेट गेन कितना हुआ, आप बताओ बेटा। नेट मतलब सब कुछ काट पीट के अपने पास क्या बच रहा है, सब कुछ काट पीट के बेटा अपने पास ये बच रहा है क्या, दो पाइरुवेट मिल गए अपन को, तीन कार्बन वाले जो कंपाउंड है, ठीक है बेटा। दो एटीपी, क्योंकि दो तो अपन ने लगा दिए और चार बने, तो बेटा दो उधर काट लो, ठीक है। अरे दो इधर लगा है, चार बने, तो ये माइनस करोगे ना तो अपन को नेट दो एटीपी मिल रहे हैं। और बेटा दो एनएडीएच मिले अपन को, ठीक है, और दो वाटर मॉलिक्यूल भी मिले, क्लियर है। तो ये हो गया क्या अपना हिसाब किताब किसका, Glycolysis का, ठीक है। ये आता है नीट में डायरेक्ट क्वेश्चन। आगे चलिए बेटा, आप बताओ Glycolysis में कहीं से कहीं तक ऑक्सीजन दिखी क्या आपको? नहीं, ऑक्सीजन बेटा एब्सेंट थी। तो याद रखिएगा जो Glycolysis होती है वो क्या होती है, it is an anaerobic reaction. Glycolysis एक अनएरोबिक रिएक्शन है। अनएरोबिक क्यों बोला बेटा, अन मतलब होता है एब्सेंट, एरोबिक मतलब ऑक्सीजन एब्सेंट है। तो Glycolysis जो होती है उसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, that's what is called as anaerobic reaction. Okay, I hope सभी को समझ में आ गया होगा। तो बेटा ये हो गया अपना Glycolysis कंप्लीट। तो अब मैं बता रहा था इसमें क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे, ठीक है बेटा। इसमें तीन रिएक्शंस इरिवर्सिबल होती है, याद रखिएगा, तीन रिएक्शन इरिवर्सिबल होती है। आपको पता है ना रिवर्सिबल इरिवर्सिबल रिएक्शन क्या होती है, एक बार शॉर्ट में बता देता हूँ मैं। कभी ए और बी कंबाइन हो जाए और वो क्या बना रहे हैं बेटा, सी बना रहे हैं, लेकिन बेटा ऐसा नहीं हो सकता है कभी सी जो है बी, ए और बी में दोबारा टूट जाए। तो ऐसी रिएक्शन जिसमें कि प्रोडक्ट जो है दोबारा से सबस्ट्रेट में कन्वर्ट नहीं हो सकता, ऐसी रिएक्शंस को अपन क्या बोलते हैं, इरिवर्सिबल रिएक्शन, मतलब उनको रिवर्स नहीं कर सकते हैं। क्लियर है।
ठीक है, जबकि बेटा दूसरे नंबर पे आती है क्या, रिवर्सिबल रिएक्शन। तो बेटा रिवर्सिबल रिएक्शंस क्या होती है, ध्यान दीजिए सभी लोग। बेटा रिएक्-, रिवर्सिबल रिएक्शंस होती है कि इसमें ए से बी बन रहा है, ए से ए और बी से सी बन रहा है, और बेटा सी जो है दोबारा से टूट सकता है किसमें, ए और बी में, मतलब ये रिएक्शन दोनों डायरेक्शन में जा सकती है। तो ऐसी रिएक्शंस को अपन क्या बोलते हैं, रिवर्सिबल रिएक्शन। तो याद रखिए बेटा जहाँ पर भी काइनेज एंजाइम आ रहा है वो रिएक्शंस कैसी है, इरिवर्सिबल रिएक्शन है। जहाँ पर भी बेटा काइनेज एंजाइम आ रहा है वो रिएक्शन कैसी है, इरिवर्सिबल रिएक्शन है। तो आप लोग देखिएगा कहाँ कहाँ पर काइनेज आ रहा है, जहाँ जहाँ भी काइनेज एंजाइम कैटलाइज कर रहा है रिएक्शन को, वो रिएक्शंस कैसी होगी, इरिवर्सिबल रिएक्शंस होगी, ठीक है। अब बेटा आगे आ जाओ, अब मैं बता रहा हूँ Glycolysis पे जो क्वेश्चन किस टाइप के पूछेंगे आपसे, ठीक है, नीट में किस मतलब पैटर्न क्या है क्वेश्चंस का कि उस उस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ध्यान दो सभी लोग। बेटा Glycolysis में सबसे पहले नंबर पे क्वेश्चन आता है क्या, उसके बेसिक इंट्रोडक्शन के ऊपर कि Glycolysis क्या है, तो आप बता देना कि ये है, है ना। उसके बाद बेटा क्वेश्चन आता है कहाँ पर होती है, तो आंसर क्या जाएगा, साइटोप्लाज्मा में होती है। फिर बेटा आएगा कितने स्टेप की रिएक्शन है, तो आप बता देना कि भैया दस स्टेप की रिएक्शन है। फिर बेटा पूछते हैं कि कौन सी स्टेप रिवर्सिबल होती है या कौन सी स्टेप जो है इरिवर्सिबल होती है, तो बेटा आप बता देना कि ये, ये स्टेप रिवर्सिबल, ये स्टेप इरिवर्सिबल। फिर बेटा पूछते हैं कि बताओ ये जो रिवर्सिबल इरिवर्सिबल स्टेप्स है, मतलब एंजाइम्स के नाम तो आपको याद होना ही चाहिए कि कौन सा एंजाइम कौन सी रिएक्शन को कैटलाइज करता है, ठीक है। उसके ऊपर जो है डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं Glycolysis पे, ठीक है। फिर बेटा क्वेश्चन आ जाते हैं चौथे नंबर पे क्या, एटीपी। ये पूछते हैं कितने एटीपी लगा रहे हैं, कितने एटीपी बन रही है, तो आपको हिसाब किताब बता दिया मैंने। उसके बाद ये पूछते हैं बेटा कि किस रिएक्शन में एटीपी यूटिलाइज हो रही है, किस रिएक्शन में एटीपी बन रही है, सिंथेसिस हो रहा है, तो आपको रिएक्शन याद होना चाहिए, ठीक है। ये ग्लूकोज से जब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनता है तो एटीपी लगती है, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से जब फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनता है तो भी एटीपी लगती है, ठीक है। वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट से जब थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बनता है तब एटीपी बनती है। बेटा यही सभी क्वेश्चन जो है नीट में आते हैं Glycolysis के ऊपर, ठीक है। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और नेक्स्ट वीडियो जो है वो हम एज अर्ली एज पॉसिबल जो है अपलोड करने वाले हैं, ठीक है। Okay, thank you.